याद है बचपन में जब बारिश होती थी हम लोग स्कूल नहीं जाते थे। हम लोग कहते थे कि अगर बारिश होगी तो मैं स्कूल नहीं जाऊँगा और अगर बारिश नहीं हुई तो चलेंगे यार स्कूल। ऐसे में हम एक डिसीजन मेकिंग करते थे। हम अपने लाइफ में बहुत सारी डिसीजन मेकिंग करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं थका हुआ हूँ तब मैं बाहर घूमने नहीं जाऊँगा और अगर मैं थका हुआ नहीं हूँ तब मैं बाहर घूमने जाऊँगा। तो इस तरह की डिसीजन मेकिंग चलती रहती है कि यार भूख लगी है तो खाना मंगा लो, नहीं है तो मत मंगाओ, भूख लगी है और जेब में पैसे हैं तो खाना मंगा लो, वरना यार कंट्रोल करो भूख को, अपनी घर में कुछ बना के खा लो। तो इस तरह की डिसीजन मेकिंग डेली लाइफ में चलती रहती है हमारी। Python प्रोग्रामिंग में भी इस तरह की डिसीजन मेकिंग को करने के लिए if else statements होते हैं। हम लोग इफ का इस्तेमाल कर सकते हैं, एलिफ का इस्तेमाल कर सकते हैं, एल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सारी कंडीशनल किस तरह से Python प्रोग्रामिंग में हम लोग यूज करेंगे ये मैं आप लोग को आज बताऊंगा। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. So guys मैं अपनी Repl खोल लेता हूँ सबसे पहले तो डे 14 की, और जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो आज का टॉपिक if else statement है। कई बार प्रोग्राम में ऐसा होता है कि एक कंडीशन के हिसाब से मैं कुछ काम करूँगा। फॉर एग्जांपल मान लो मैं एक इनपुट लेता हूँ यूज़र से और मैं कहता हूँ, बाय द वे मैं इंट इनपुट इस तरह से लिख सकता हूँ एक इनपुट को इंटीजर के तौर पे लेने के लिए, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि जो भी चीज़ इनपुट से आती है वो एज अ स्ट्रिंग आती है और अगर मुझे उसको इंटीजर में लेना है तो मैं इंट फंक्शन का यूज़ कर सकता हूँ, यानी कि टाइप कास्टिंग कर सकता हूँ। मान लो मैं कहता हूँ एंटर योर एज, ठीक है, और मैं ए के अंदर यूज़र की एज लेकर आ रहा हूँ, ठीक है, और मैं कुछ इस तरह से करता हूँ योर एज इज़, और मैं कुछ इस तरह से कॉमा लगा के उसकी एज उसको प्रिंट करके दिखाऊंगा। इसके बाद मैं कंडीशनली अगर उसकी एज 18 से ज़्यादा है तो उसको डिस्प्ले करा सकता हूँ कि आप ड्राइव कर सकते हैं या आप ड्राइव नहीं कर सकते हैं, इन दोनों में से कोई एक चीज़, ठीक है। मान लो कि उसकी जो एज है वो है ग्रेटर देन 18, ठीक है, तो मैं उससे कहूँगा कि आप क्या करें, मैं ऐसे कोलन लगाऊंगा, एंटर मारूंगा और इसके बाद मैं कहूँगा कि भाई प्रिंट यू कैन ड्राइव. और इसके बाद देखो मैं अभी पहले प्रोग्राम लिख देता हूँ, उसके बाद आप लोग को समझाऊंगा एक एक करके कि क्या चीज़ क्या है, स्पेस कौन सी दी है, इंडेंटेशन क्या है। यू कैन नॉट ड्राइव, ठीक है। एंटर योर एज में मान लो मैंने 9 लिखा, योर एज इज़ 9 आ गया। मैं दोबारा रन कर रहा हूँ प्रोग्राम को इन दोनों if else statement के साथ। अगर मैंने 9 लिखा, एंटर मारा तो देखो यू कैन नॉट ड्राइव. लेकिन अगर मैं 90 या 78 लिखता हूँ, यार अभी तक चला नहीं प्रोग्राम, 78 लिखूंगा अगर, इनफैक्ट मैंने एक बहुत बड़ा नंबर दे दिया, शायद 768 लिख दिया मैंने, 76 लिखा, your age is 76, you can drive लिख कर आ रहा है, ठीक है। मैं ज़रा से यहाँ पर कोलन स्पेस दे देता हूँ। तो बेस्ड ऑन इनपुट हमने यहाँ पर डिटरमिन किया कि एक बंदा ड्राइव कर सकता है कि नहीं कर सकता है। और अब मैं आना चाहूँगा यहाँ पर जो ट्यूटोरियल मैंने लिखा है, Sometimes the programmer needs to check the evaluation of a certain expression whether the expression evaluates to true या false, ठीक है। अब बेसिकली होता क्या है कि ये हमारे कंडीशनल ऑपरेटर्स हैं, greater than, less than, equal to, greater than, double equals to, greater than equal to. Equal to is not a conditional operator by the way. अगर मुझे इक्वालिटी चेक करनी है तो मैं डबल इक्वल टू से करूंगा। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताता हूँ कंडीशनल ऑपरेटर्स के बारे में, ठीक है। कंडीशनल ऑपरेटर्स के बारे में बताता हूँ। Greater than, less than, greater than और इक्वल टू, लेस देन और इक्वल टू, ठीक है। और इसके बाद डबल इक्वल टू का मतलब इक्वल टू, ये चेक करता है कि वेदर दो नंबर इक्वल है कि नहीं है। तो मैं ज़रा आप लोग को एग्जाम्पल दिखा देता हूँ। मैं बस प्रिंट करूँगा ए इज़ ग्रेटर देन 18 को, ठीक है, और मैं बस प्रिंट करूँगा a is less than equal to 18 को, ठीक है। और इसके बाद मैं प्रिंट करूँगा a is double equals to 18 को, ठीक है। और इसके बाद मैं प्रिंट करूँगा a is not equal to 18 को। ये नॉट इक्वल टू भी एक हमारा कंडीशनल ऑपरेटर होता है, नॉट इक्वल टू, ठीक है। अब मैं इसको प्रिंट करूंगा। अब मैं देखो एज को डायनामिकली ले रहा हूँ as an input from the user. मान लो मैं एज को रखना चाहता हूँ 18, मैंने 18 रखा एज को, तो आप देखो क्या होगा। क्या age is less than greater than 18? No, it's not greater than 18 even if it is 18। अगर 18 भी है ना तो ग्रेटर देन 18 ट्रू नहीं होगा। इसके बाद आप लोग देखो लेस देन इक्वल टू 18, क्या लेस देन इक्वल टू 18 है? हाँ यार 18 है तो लेस देन और इक्वल टू कहा गया है, यानी कि लेस देन होगा तब भी ठीक है, इक्वल टू होगा तब भी ठीक है। तो this will evaluate to true. क्या एज इक्वल टू 18 है? एग्जैक्टली इक्वल टू 18 है, यस दैट्स ट्रू। तो ट्रू यहां पर प्रिंट हुआ। ये हमारा बूलियन टाइप रिटर्न कर रहा है। A is less than equal to, greater than equal to, double equal to, a is greater than 18, ये हमारा बूलियन टाइप रिटर्न कर रहा है। A is not equal to 18, क्या ये ट्रू है? No, this is not true, a is actually equal to 18, ठीक है। तो ये हमारे कंडीशनल ऑपरेटर्स होते हैं, इसको कमेंट आउट कर देता हूँ। आई होप आप समझ गए। जो हमारा इफ स्टेटमेंट होता है वो कंडीशनल ऑपरेटर लेता है, यानी कि एक कंडीशन जो कि यहाँ ट्रू या फॉल्स में वैल्यूएट होगी वो देखता है, और देखने के बाद अगर ये चीज़ सच होती है, यानी कि अगर ए इज ग्रेटर देन 18 है तो ये ब्लॉक ऑफ कोड प्रिंट करता है, और अगर ये नहीं है ट्रू तो ये ब्लॉक ऑफ कोड प्रिंट करता है, लेकिन दोनों एक साथ कभी प्रिंट नहीं करेगा ये, या तो इफ के अंदर जाएगा या एल्स के अंदर जाएगा, इन दोनों में से एक के अंदर जाएगा। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये कोलन क्या है और ये स्पेस क्यों दे रखी है मैंने, ये स्पेस हटा क्यों नहीं दे सकते हम। आप देखो जैसे ही मैंने स्पेस को हटाया यहाँ पर मुझे एरर देखने को मिल गया। इस स्पेस को कहते हैं पाइथन में इंडेंटेशन। और मॉडर्न आईडीईज, चाहे आप वी एस कोड यूज़ कर लो, आप पाईचार्म यूज़ कर लो, या आप Repl भी यूज़ कर रहे हो ना अगर, तो आप एंटर मारोगे तो ऑटोमेटिकली ये स्पेस आपको दे देगा। इस स्पेस को कहते हैं इंडेंटेशन इन पाइथन। इंडेंटेशन का मतलब होता है कि आप लोग एक ब्लॉक स्टार्ट कर रहे हो। अगर आप सी लैंग्वेज से आ रहे हो तो आप कुछ ऐसा समझ लो कि हम यहाँ पर कर्ली ब्रैकेट्स यूज़ नहीं करते हैं, हम यहाँ पर सिर्फ स्पेसेस से बता देते हैं कोलन लगाकर कि हम अब इस ब्लॉक में एंटर कर चुके हैं। यहाँ पर इफ के बाद हमने कोलन लगाया और इसके बाद हमने एक स्पेस दे दिया, यानी कि हम एंटर कर चुके हैं इस इफ के अंदर। मैं यहाँ पर एंटर मारूंगा, अगर मैं प्रिंट येस भी लिख दूं तो हम अभी भी इफ के अंदर हैं।
अगर मैं यहाँ पर प्रिंट नो कर दूँ तो अभी भी हम एल्स के अंदर है, क्योंकि एल्स के अंदर हमने स्टार्ट किया आना, ये एल्स के अंदर है, ये एल्स के अंदर है। अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ, क्या ये एल्स के अंदर है? क्या ये एल्स के अंदर है? नहीं एल्स के अंदर। तो अगर एल्स के अंदर का कोड इवैल्यूएट हो भी रहा है, एग्जीक्यूट हो भी रहा है ये कोड, उसके बाद भी आप लोगों को ये चीज़ प्रिंट होकर मिलेगी। अगर नहीं भी हो रहा है तब भी प्रिंट होकर मिलेगी, यानी कि एल्स के अंदर का कोड एग्जीक्यूट हो या ना हो इसका कोई मतलब नहीं है इस कोड का, ये हमेशा एग्जीक्यूट होगा। करके दिखाता हूँ। देखो अगर एज इज ग्रेटर देन 18 है, एक बार मैं ग्रेटर देन 18 एज लेता हूँ, मान लो मैं 48 लेता हूँ, तो एज 48 के लिए क्या ये प्रिंट होगा? यस होगा, क्योंकि इसका ना इफ से मतलब है ना एल्स से मतलब है, ये अपना बाहर लिखा हुआ स्टेटमेंट है। तो देखो आप लोग एल्स के अंदर का कोड तो प्रिंट हो रहा है, सॉरी इफ के अंदर का कोड तो प्रिंट हो रहा है क्योंकि ग्रेटर देन 18 है, यू कैन ड्राइव और येस, और उसके बाद आप देखो ये भी प्रिंट हो रहा है। लेकिन अगर मैं एक ऐसी एज लेता हूँ, मान लो 8 लेता हूँ जो कि 18 से कम है ऑब्वियसली, तब मैं अगर इसको रन करूँगा तो देखो नो भी प्रिंट हुआ और ये भी प्रिंट हुआ। लेकिन अगर मैं इस ये को अंदर डाल देता हूँ ना ये एल्स स्टेटमेंट के, तब आप लोग देखना कि ये एल्स का हिस्सा बन चुका है अब, क्योंकि मैंने यहाँ पर एक इंडेंटेशन दे दिया है। इसको मैं स्पेस नहीं कहूँगा आपसे, आप याद रखना इंडेंटेशन कहूँगा। तब जब मैं इंडेंटेशन कहूँगा आप समझ जाना मैं किसकी बात कर रहा हूँ। मैं एल्स ब्लॉक के अंदर घुस चुका हूँ, एल्स ब्लॉक के अंदर घुस चुका हूँ मैं, ठीक है। और क्योंकि मैं एल्स ब्लॉक के अंदर घुस चुका हूँ इसीलिए अब अगर एज ग्रेटर देन 18 नहीं होगी तब ये प्रिंट होगा। देखो ये प्रिंट हुआ, लेकिन अगर मैंने ग्रेटर देन 18 एज लगा दी ना तब ये प्रिंट नहीं होगा। आप देखो 78 के लिए, 78 एज के लिए आप देखो यहाँ पर यस प्रिंट हो रहा है, ये प्रिंट नहीं हो रहा है क्योंकि ये अब एल्स का हिस्सा है, ठीक है। जिस तरह से हमने इफ एल्स स्टेटमेंट को देखा उसी तरह से हमारे पास एक एल्स इफ स्टेटमेंट भी होता है, ठीक है। हमारे पास एक नेस्टेड इफ एल्स भी होता है। तो सबकी बात मैं करूंगा इस वीडियो में आप लोगों के लिए। ये मैंने सब लिखा हुआ है, वही बात जो कि मैंने आपको बताई कि भाई अगर इवैल्यूएट ट्रू होता है तो इफ के अंदर जाएगा वरना एल्स के अंदर जाएगा। सिंपल सी चीज़ मैंने लिखी है, ठीक है। चलो अब एक काम करते हैं, Replit में ना एक नई फाइल बनाते हैं। मैं सिर्फ एक फाइल के साथ काम कर रहा था अभी तक, लेकिन अब मैं ना फाइल्स बनाऊंगा। मैं इफ एल्स नाम से एक फाइल बनाऊंगा, if else dot P Y. तो देखो if else dot P Y के नाम से मैंने एक फाइल बनाई है, ठीक है। मैं इसे कॉपी करूँगा, इसे यहाँ पर पेस्ट करूँगा और रन कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, एप्पल का प्राइस 210 है, बजट है 200। तो इनफैक्ट मैंने शायद मेन को ही रन कर दिया, मैं स्टॉप करूँगा। मैं रन करना चाहता हूँ अपनी इफ एल्स वाली फाइल को। अब एक्चुअली क्या है ना कि Python की जो ये टेम्पलेट है Repl की, इसमें main dot P Y file run होती है सिर्फ। तो मैं क्या करूँगा ना कि यहाँ पर आ, एक काम करूँगा कि मैं कंसोल खोलना चाहता हूँ यार, शेल खोलना चाहता हूँ एक्चुअली, और मैं यहाँ पर लिखूँगा Python if else dot P Y, ठीक है, if else dot P Y, और Alexa do not add apples to the cart मुझे दिख रहा है यहाँ पर। अब ये मुझे क्यों दिख रहा है मैं आपको दिखाता हूँ। मैं शेल यहाँ पर रख लूँगा साइड में। अब ये क्यों दिख रहा है मुझे, मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ। देखो एप्पल की जो प्राइस थी वो 210 थी, ठीक है, और इसके बाद आप देखो यहाँ पर बजट मेरा 200 था। मैंने कहा कि यार अगर प्राइस से छोटा है बजट तो ऑब्वियसली सॉरी बजट अगर बड़ा है प्राइस से, जो एप्पल का प्राइस है, इसका मतलब मैं खरीद सकता हूँ, तो मैं कह रहा हूँ Alexa add one K G apples to the cart, वरना मैं कह रहा हूँ कि डू नॉट ऐड, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इफ़ एल्स का प्रयोग किया है, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल यहाँ पर हमने लिया, ठीक है। तो आगे बढ़ेंगे अब, अब हम लोग एलिफ स्टेटमेंट के बारे में देखेंगे। देखो यार, अगर मान लो कि मुझे एक से ज़्यादा स्टेटमेंट्स जो हैं वो एग्जीक्यूट कराने हैं बेस्ड ऑन सर्टेन कंडीशन, जैसे कि मान लो कि अगर मान लो बजट मेरा 200 है और प्राइस है एक, 210, ठीक है, तो ये बजट बहुत क्लोज है, ठीक है, तो शायद मैं 200 रुपये के एप्पल्स ना खरीदना चाहूँ। अगर, अगर एप्पल्स 190 के भी है ना, मैं 190 के कर देता हूँ एप्पल्स, तो शायद मैं ना खरीदना चाहूँ। तो मैं काम करूँगा कि अगर apple price less than equal to budget हो और उसी के साथ साथ एक और कंडीशन मैं चेक करना चाहूँ, या फिर मैं कहूँ कि एप्पल प्राइस, या फिर मैं कहूँ बजट माइनस एप्पल प्राइस, तो बेसिकली मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर, budget minus apple price is greater than जो मेरे पास पैसे हैं, मान लो मेरे पास बीस हज़ार रुपये हैं और एप्पल 190 के हैं, तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। तो अगर मेरे पास बचे हुए पैसे, यानी कि ये वो पैसे हैं जो मुझे एप्पल खरीदने के बाद बचेंगे, भाई देखो जो मेरा बजट है, जो मेरी जेब में पैसे हैं, 10 के एप्पल हैं, 100 रुपये हैं मान लो मेरे पास, मैं थोड़ा सिंप्लीफाई करता हूँ यार इसको, एप्पल को 10 करता हूँ और मेरी जेब में 200 रुपये हैं, तो 190 बचे मेरी जेब में। तो अगर वो greater than as long as 50 है, I will buy the apples, ठीक है। बट एलिफ, बट अगर budget minus apple price is greater than 20, ठीक है, अगर वो ग्रेटर देन 20 है या फिर ग्रेटर देन 70 है मान लो, तब मैं क्या करूँगा, मान लो प्रिंट करूँगा it's okay you can buy, ठीक है, मान लो मैं प्रिंट कर रहा हूँ। अब मैं इसको रन करूँ अगर, तो आप देखो कि 190 है, क्योंकि इनफैक्ट मुझे यहाँ शेल से रन करना पड़ेगा इसको इस तरह से, Python if else dot P Y add one K G apples to the cart. तो क्या हुआ कि ये कंडीशन ट्रू निकली, ठीक है, तो इसने ये एग्जीक्यूट कर दिया। अगर ये कंडीशन फॉल्स निकलती तो ये इसको चेक करता and so on. Let me change the example और एक अच्छा एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, ये जो if else dot P Y इसको मैं रिवर्ट कर दूंगा प्रोग्राम को अपने, ठीक है, और मैं इसको कॉपी करके एक अच्छा एग्जाम्पल दूंगा एल एफ स्टेटमेंट्स का, ठीक है। तो यहाँ पर, अ, if else statements, if else के साथ साथ एल एफ स्टेटमेंट्स ये आ गया, ठीक है। तो मैं इसको कॉपी करता हूँ यहाँ पर और मैं L F dot P Y के नाम से एक प्रोग्राम बनाता हूँ, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि L F dot P Y के नाम से एक प्रोग्राम बना हुआ है। नम की वैल्यू ज़ीरो है। एक काम करते हैं, नम की वैल्यू को यूज़र से ले लेते हैं और enter the value, enter the value of num, कुछ इस तरह से किया मैंने। नम अगर लेस देन ज़ीरो है, number is negative, equal to zero है तो पॉजिटिव, वरना सॉरी इक्वल टू ज़ीरो तो ज़ीरो, वरना पॉजिटिव, ठीक है। और इसको अगर मैं चलाऊँ, मैं लिखूँगा Python, ठीक है, और लिखूँगा L F dot P Y और ये चल जाएगा। Enter the value of num, मान लो मैंने सेवन किया, number is positive.
मैं दोबारा इस प्रोग्राम को चलाऊंगा और मान लो मैं लिखता हूँ minus eight, number is negative, और अगर मैं ज़ीरो दे दूँ तो नंबर इज़ ज़ीरो यहाँ पर प्रिंट होकर आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो। ये काम किस तरह से करता है if elif else statement. सबसे पहले इफ़ की कंडीशन चेक होती है, अगर वो ट्रू हो गई तब तो ये तीनों में से सिर्फ एक ही एग्जीक्यूट होगा जो कि इफ़ वाला है, अगर इफ़ की कंडीशन ट्रू हो गई तो। लेकिन अगर ये कंडीशन ट्रू नहीं हुई तो ये एलिफ की कंडीशन पर जाएगा और उसको मैच करने की कोशिश करेगा। अगर मान लो यहाँ पर एक और एलिफ होता, मान लो यहाँ पर एक और एलिफ होता तो वो उसको भी चेक करने की कोशिश करता। If num is equal to equal to मान लो माइनस ट्रिपल नाइन, ठीक है, मान लो माइनस ट्रिपल नाइन है या फिर प्लस ट्रिपल नाइन करूँगा क्योंकि माइनस ट्रिपल नाइन हुआ तो यहीं पर रुक जाएगा मेरा if. Triple nine number is special, मान लो मैं ये करता हूँ, एल्स नंबर इज पॉजिटिव, ठीक है। अब इसको रन करते हैं और देखते हैं कि अगर मैं ट्रिपल नाइन करता हूँ तो नंबर इज स्पेशल आता है कि नहीं। नंबर स्पेशल आ गया। तो ये कैसे काम करता है बेसिकली, आप देखो यहाँ पर ये स्टार्ट करता है इफ से, इफ़ की कंडीशन को चेक करेगा। अगर इफ़ की कंडीशन ट्रू हो गई तो ये यहाँ से सीधे यहाँ जंप करेगा, यहाँ पर मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ आई एम हैप्पी नाउ, तो ये प्रोग्राम खुश हो जाएगा। ये बोलेगा चलो यार मुझे एक कंडीशन मैच करानी थी वो मुझे मिल गई। और एक बार इसकी कंडीशन मैच हो गई ना तो ये इतना लालची है, ये बाकी लोगों को देखता भी नहीं है, ऐसा ही है, ठीक है। अगर इसका काम हो गया तो ये ना इससे मिलेगा, ना इससे मिलेगा, ना इससे मिलेगा। इसका काम होना चाहिए बस। सबसे पहले ये इफ़ के पास जाएगा, बोलेगा इफ़ यार कंडीशन मैच करा दो। इफ़ बोलेगा नहीं बे मैं नहीं कराता, मेरी कंडीशन में लिखा है लेस देन जीरो, तू है ट्रिपल नाइन, तो चल निकल यहाँ से। फिर ये बोलेगा equal to equal to zero, please मेरी कंडीशन मैच करा दो। ये बोलेगा नहीं यार मैं तो equal to equal to zero हूँ, तू तो ट्रिपल नाइन है, मैं तेरी कंडीशन मैच नहीं कर सकता। फिर ये यहाँ पर आएगा, बोलेगा यार कंडीशन मैच करा दो। तो ये वाला एलिफ बोलेगा हाँ यार कंडीशन तो मैच हो रही है, कंडीशन क्या है, double equal to triple nine, और वो मैच हो रही है, ठीक है। अब क्योंकि वो मैच हो रही है इसलिए सीधा एल्स के पास भी नहीं जाएगा और इसके नीचे अगर और एलिफ होते उनके पास भी नहीं जाता, डायरेक्टली यहाँ पर जंप हो जाएगा। और क्योंकि यहाँ पर जंप हो रहा है आई एम हैप्पी नाउ मुझे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर देखो एक तो इसके अंदर का कोड देखने को मिलेगा एक, और आई एम हैप्पी नाउ तो मिलेगा ही देखने को, चाहे कुछ भी एग्जीक्यूट हो। Enter the value of num seven, number is positive, I am happy now. Enter the value of number, मान लो minus nine, number is negative, I am happy now. Triple nine पे number is special, I am happy now. तो आई एम हैप्पी नाउ का इस इफ एल्स लैडर से कोई मतलब नहीं है, ठीक है, कोई मतलब नहीं है इस इफ एल्स लैडर से। तो ये if elif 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 कितने भी मन चाहे मैं एलिफ लगा सकता हूँ, ठीक है, और वो सब चेक होते रहेंगे जब तक कंडीशन मैच नहीं हो जाती। तो इस तरह से इफ एल्स एलिफ काम करता है, ठीक है। आई होप कि आप लोग समझ गए यार। अब इसके बाद मैं आपको नेस्टेड के नाम से एक प्रोग्राम बनाकर देता हूँ, इसका नाम मैं रखूँगा नेस्टेड डॉट पी वाई। मैं इसका रीनेम करके ज़रा रीनेम स्पेलिंग ठीक कर देता हूँ इफ़ की। वैसे कभी भी ना पाइथन के कीवर्ड, पाइथन के पैकेज, इनके नाम से प्रोग्राम नहीं बनाना चाहिए, इसलिए मैं इसका नाम रख दूंगा my if dot P Y, ठीक है, क्योंकि इफ़ जो है वो हमारा Python में एक कीवर्ड है। मैं नहीं चाहता कि कीवर्ड क्लैश हो या कोई फाइल का नाम क्लैश हो। एक बहुत ही क्लासिकल एरर आता है Python में, जिसमें क्या होता है कि आप मॉड्यूल के नाम से अगर फाइल बनाते हो तो वो मॉड्यूल में नहीं देखता है, आपकी फाइल में ही देखता है, तो एरर आने लग जाता है। इसलिए कभी भी आप किसी मॉड्यूल के साथ काम करो, जैसे कि Flask, Django, Flask dot P Y मत बनाओ program, Django dot P Y मत बनाओ प्रोग्राम, ठीक है। I hope आप समझ गए। इसलिए मैंने इसका नाम माई इफ़ कर दिया, फिर मैंने if else बनाया, फिर एलिफ बनाया। मैं इसको ज़रा सा और अच्छे से कर देता हूँ, इसका नाम मैं zero one space my if कर देता हूँ, इसका नाम मैं रीनेम कर देता हूँ माई एलिफ, ठीक है। इनफैक्ट ये प्रोग्राम और ये प्रोग्राम मैंने एक मिनट में ज़रा यहाँ पर रीनेम कर देता हूँ इसको ज़ीरो टू, जस्ट आप लोग की कन्वीनियंस के लिए मैं ये चीज़ कर रहा हूँ ताकि आपको मिल जाए कौन सा प्रोग्राम आपको पहले रन करना है, ठीक है। तो मैंने वन टू थ्री करके प्रोग्राम्स बना लिए, एक ज़ीरो फोर बनाएंगे और उसका नाम होगा नेस्टेड डॉट पी वाई, ठीक है। नेस्टेड डॉट पी वाई के नाम से मैंने बनाया ये प्रोग्राम। अब मैं क्या करूँगा कि आपको नेस्टेड if else statements के बारे में बनाऊंगा। नेस्टेड if else statement कुछ नहीं है, एक इफ़ के अंदर एक इफ़ आपने लगा दिया और आप ऐसा दस पचास बार कर सकते हो। Let me explain. देखो यार, अभी यहाँ पर हमने क्या लिखा है, हमने यहाँ पर लिखा है num is equal to eighteen. अगर नम लेस देन ज़ीरो है तो ये इस कोड को एग्जीक्यूट करेगा। इसके नीचे भी कोई लाइन होती है अगर इस इंडेंट पर, इस लेवल ऑफ इंडेंट पर। अब लेवल ऑफ इंडेंट के कॉन्सेप्ट को समझो, ये एक लेवल ऑफ इंडेंट हो गया, ठीक है। मान लो नम लेस देन ज़ीरो जो कि नहीं है, नम एटीन है, तो ये एलिफ में जाएगा। नम ग्रेटर देन ज़ीरो है, yes num is greater than zero, num is actually equal to eighteen which is greater than zero, तो ये यहाँ पर एलिफ के अंदर जाएगा, इसको इवेल्युएट करेगा। फिर इसके बाद इसको दोबारा से if else ladder मिल गई एक, तो उसको इवेल्युएट करेगा। तो अगर num is less than equal to eighteen, नहीं, sorry num is less than equal to ten, नहीं, क्या num is greater than ten and less than eight, less than equal to twenty, yes that's true, तो ये इसके अंदर जाएगा। तो ये सेकंड लेवल ऑफ इंडेंट आ गया। एक इंडेंट तो इस एलिफ का चल ही रहा था, अब ये इस एलिफ के अंदर के एलिफ में आ गया, ठीक है। तो इस तरह से आपको प्रोग्राम्स को अपने इवैल्यूएट करना होगा। तो ये इसको प्रिंट करेगा number is between eleven to twenty, ठीक है। और इसके बाद एल्स के अंदर जाएगा नहीं, फिर इसके बाद इस वाली एल्स में भी नहीं जाएगा। ये तो इस वाले इफ़ का एल्स था और ये वाला एल्स इस वाले इफ़ का था, ठीक है। I hope समझ रहे हो आप लोग चीज़ों को, ठीक है। अब मैं ज़रा रन करता हूँ इस प्रोग्राम को और आप लोग को दिखाता हूँ। Zero four underscore nested zero four tab. By the way मैं टैब से ऑटो कंप्लीट कर सकता हूँ, ठीक है। अगर आप लोग को नहीं दिख रहा है तो मैं एक काम करता हूँ, अपने आप को ज़रा यहाँ ले आता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर आ गया हूँ अभी, अब आप लोग को दिख रहा होगा। इनफैक्ट मैं ऊपर आ जाता हूँ यहाँ पर, ठीक है, यहाँ ठीक लग रहा हूँ मैं। और अब देखो आप लोग यहाँ पर मैंने zero four nested dot P Y के नाम से बनाया और देखो number is between eleven to twenty यहाँ पर आ गया, ठीक है।
आई होप कि यार यू आर हैप्पी now, समझ में आ गया अब आपको कि if else elif किस तरह से काम करता है। अब ऐसे में भी अगर कोई मुझसे ये कहता है कि यार हमें समझ में नहीं आया कि आउटपुट क्या है, किस तरह से काम करता है, तो यार मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है और प्रैक्टिस हर टॉपिक की करने की ज़रूरत है। कुछ प्रोग्राम्स बनाओ, आने वाली एक्सरसाइजेस को सॉल्व करो और बने रहो कोर्स में। कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आता है, वॉच इट अगेन यार, watch it again, what's the problem, आप दोबारा से देखो। कुछ ऐसा नहीं है कि यार आपको डे थ्री दस बार अगर देखना पड़ रहा है ना, that's going to be worth it. आपको अगर समझ में आ जाता है, एज लॉन्ग एज आपको समझ में आ जाता है, इट डजेंट मैटर, ठीक है कि आपने दस बार देखा, पचास बार देखा, बीस बार देखा, आपने सौ प्रोग्राम लिखे, बीस प्रोग्राम लिखे, it doesn't matter, do whatever it takes, ठीक है। अगर आपको सक्सेसफुली एक वेबसाइट बनाना आ गई जेंगो बैकएंड से, आपको मशीन लर्निंग करनी आ गई Python से, आप एक जॉब रेडी Python डेवलपर बन चुके हो, तो nobody is going to ask you कि यार आपने डे फाइव का प्रोग्राम कितनी बार लिखा है, इट डजेंट मैटर यार, ठीक है। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आती है और अगर आपने Playlist एक्सेस नहीं करी तो इसको ज़रूर एक्सेस करना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.